तो दोस्तों T20 world cup 2024 में रोज कुछ ना कुछ नए रिकॉर्ड्स बन रहे हैं, रोज कुछ ना कुछ उलटफेर हो रहे हैं और वह इसी कड़ी में कल एक और बड़ा उलटफेर हुआ। जी हाँ दोस्तों, West Indies vs Uganda के बीच जो मैच था उसमें ये बड़ा उलटफेर हुआ। दरअसल दोस्तों यहाँ पर शुरुआत में पहले बल्लेबाजी करते हुए West Indies ने काफ़ी खतरनाक बल्लेबाजी करते हुए जॉनसन चार्ल्स 42 गेंदों में 44 रन, पूरन 17 गेंदों में 22 रन, रोमन पावेल 18 गेंदों में 23 रन, श्रीधर फोर्ड 16 गेंदों में 22 रन और रसेल के आखिरी में 17 गेंदों में 30 रनों के बदौलत पूरी टीम ने यहाँ पर 175 रन बनाए और युगांडा यानी यूजीए के सामने जीत के लिए 176 रनों का लक्ष्य रखा। लेकिन इसके बाद जो हुआ दोस्तों वो किसी चमत्कार से कम नहीं, किसी उलटफेर से कम नहीं है। जी हाँ दोस्तों, सबसे पहले तो हम यहाँ पर आपको दिखा दें कि यहाँ पर युगांडा की तरफ से गेंदबाजों का अल्फेश ने एक विकेट लिया, कॉस्मोस ने एक विकेट लिया, उसके अलावा सबसे ज़्यादा मसबा ने 2 विकेट लिए जो कि कप्तान है, और दिनेश ने 1 विकेट लिया। ज़्यादा कुछ कोई खास नहीं कर पाया। अगर इकोनॉमी सबकी देखें तो बहुत ही खतरनाक युगा इकोनॉमी दी है सभी ने, अगर एक, एक को या दो को छोड़ दिया जाए तो। लेकिन जो इसके बाद उलटफेर हुआ उसके बारे में अभी बात कर लेते हैं दोस्तों। यहाँ पर देखेंगे रॉजर 0 रन, सिमोन 4 रन, रॉबिन्सन 6 रन, अल्फेश 5 रन, के वैसेवा 1 रन, उसके बाद रजत शाह 3 run, Dinesh 0 run, Brian Masaba 1 run, सिर्फ जम जुमा मियागी 13 रन, मतलब दो आंकड़ी संख्या को पार कर पाए। इसके अलावा देखेंगे तो कॉस्मोस 1 रन और फ्रैंक 0 रन, मतलब किसी टेलीफोन मतलब मोबाइल नंबर से कम नहीं लग रहा था उनका स्कोर। अगर छोड़ दिया जाए मियागी के 13 रन, वो ही सिर्फ और सिर्फ दो आंकड़ी संख्या को पार कर पाए, वरना यहाँ पर West Indies ने युगांडा को सिर्फ और सिर्फ 39 रनों पर रोक दिया, 39 रनों पर रोक दिया, यानी रोन दिया दोस्तों कहूँगा मैं, क्योंकि खतरनाक ऑल आउट किया उन्होंने। और यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा रिकॉर्ड्स भी बनाए। सबसे पहले बॉलिंग की बात कर ले तो सबसे ज़्यादा विकेट लिए, 4 ओवर में 11 रन देकर 5 विकेट अकील हुसैन ने, शेफर्ड ने 2 ओवर में 1 विकेट लिया, आंद्रे रसेल ने 1 विकेट लिया, अल्जारी जोसेफ ने भी 2 विकेट लिए और मोहिते ने भी 1 विकेट लिया। तो इस तरह से 39 रनों पर युगांडा यानी यूजीए को ऑल आउट करने में West Indies की टीम कामयाब रही। ये किसी उलटफेर से कम नहीं है दोस्तों। बात करते कुछ रिकॉर्ड्स की, तो सबसे पहले अगर देखेंगे तो best bowling figures for West Indies in T twenties, T twenties वो भी दोस्तों वर्ल्ड कप में नहीं, वर्ल्ड कप की बात तो अलग ही है। यहाँ पर सबसे ज़्यादा ज़बरदस्त अगर बात करें तो ओड, ओड, ओबेड मुक्का ने किया था 2022 में भारत के खिलाफ 17 रन देकर 6 विकेट लिए थे। जी हाँ दोस्तों, और उसके बाद सबसे बेस्ट फिगर आ जाता है अकीला हुसैन का, जिन्होंने आज यूजीए के खिलाफ 2024 वर्ल्ड कप में 11 रन देकर 5 विकेट लिए। केमियो पॉल ने भी 15 रन देकर 5 विकेट लिए थे मीरपुर 2018 में, और डैरन सैमी ने 26 रन देकर 5 विकेट लिए थे जिम्बाब्वे के खिलाफ स्पोर्ट ऑफ स्पेन 2010 में। अगले रिकॉर्ड देखें तो यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों आप कि पा ग्यारह रन देकर पाँच wicket by Akeal Hosein is also the best bowling figure for West Indies in T twenty World Cup. West Indies की तरफ से जैसे कि मैंने बताया T20 world cup में भी सबसे बेस्ट बॉलिंग फिगर है। इससे पहले ये रिकॉर्ड West Indies के ही सैमुअल बद्री के नाम था, जिन्होंने बांग्लादेश के खिलाफ मीरपुर में 2014 में 15 रन देकर 4 विकेटें ली थी। चलिए दोस्तों अगले एक और रिकॉर्ड की बात करूं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि lowest all, all out total in T twenty world cup. T twenty world cup में सबसे लोएस्ट टीम ऑल आउट होने वाली टीम नीदरलैंड थी, जिन्होंने 2014 में उनतालीस रन बनाए थे और आज यूजीए ने भी वही रिकॉर्ड अपने नाम कर लिया। West Indies के खिलाफ 2024 वर्ल्ड कप में उनतालीस रनों पर ही ऑल आउट हुई थी हुई है। और उसके बाद नीदरलैंड श्रीलंका के खिलाफ शारजाह 2021 में 44 पर ऑल आउट हुई थी। उसके अलावा 55 पर West Indies की खुद की टीम इंग्लैंड के खिलाफ 2021 में ऑल आउट हुई थी। और उसके बाद यूजीए वर्सेस अफगानिस्तान गयाना 2024 अट्ठावन रनों पर ऑल आउट हुई थी। तो ज़बरदस्त रिकॉर्ड West Indies के नाम हो चुका है। इसके अलावा अगर देखें biggest wins margin in T twenty world cup by runs, T twenty world cup में सबसे ज़्यादा रनों के मार्जिन से जीत हासिल करने वाली टीम थी श्रीलंका वर्सेस केनिया 2007 172 रनों से। वेस्ट आज दूसरे नंबर पर आ गई है West Indies, जिन्होंने 134 रनों से जीत हासिल की है युगांडा यानी यूजीए के खिलाफ 130 रनों से अफगानिस्तान ने स्कॉटलैंड को हराया था शारजाह 2021 में, 130 रन से साउथ अफ्रीका ने स्कॉटलैंड को हराया था 2009 में और 125 रन से अफगानिस्तान ने हराया था युगांडा को ही यानी यूजीए को ही 125 रनों के मार्जिन से। तो ज़बरदस्त ये भी रिकॉर्ड नंबर दो पर आ चुके हैं West Indies. अगले रिकॉर्ड की बात करें तो this is also the biggest win for West Indies in all T twenties, bettering the forty eighty four run win against Pakistan in Mirpur in the 2014 World Cup. जी हाँ दोस्तों, ये West Indies के लिए सबसे बड़ी जीत हो चुकी है T20 में, मतलब T20 में ही, वर्ल्ड कप में ही नहीं T20 में भी सबसे बड़ी विन हो चुकी है। इससे पहले उन्होंने पाकिस्तान को चौरासी रनों से हराया था 2014 के वर्ल्ड कप में, जो कि सबसे बड़ी जीत थी। बात करें अगले रिकॉर्ड की तो मोस्ट कंसेक्यूटिव विन्स की, तो West for West Indies in T twenty West Indies के लिए लगातार सात मैचेस जीतने में कामयाब रही थी West Indies की टीम साल 2012 और 13 में। उसके बाद अब लगातार छः मैचेस वो जीत चुके हैं साल 2024 में। अगर एक मैच जीतती है तो वो बराबरी भी कर लेंगी और दो मैच जीतती है तो अपने पिछले ही रिकॉर्ड को वो ध्वस्त कर देगी।
तो इस तरह से बड़ा उलटफेर करने में कामयाब रही है वेस्ट इंडीज़ की टीम, जिन्होंने युगांडा को सिर्फ उनतालीस रनों पर रोक दिया और एक सौ चौंतीस के मार्जिन से मैच को अपने नाम कर लिया। आपको वेस्ट इंडीज़ की टीम से सबसे ज़बरदस्त प्लेयर कौन से लगते हैं, कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइए। अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू और गुड बाय।